हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। जैसे आपको पता है कि हम Mechanical properties of fluids के numericals के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं और आज हम आखिरी लेक्चर इसका टेक्स्ट बुक numericals का खत्म करेंगे, जिसमें हमारे पास numericals तो कम है और फॉर्मूले भी कैसे हैं, कम है, क्योंकि बहुत सारा पार्ट हमारा 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए, मैं फिर से बोल रहा हूं, सिर्फ इस बोर्ड एग्जाम के लिए क्या हो गया है, कम हो चुका है। अगर वो कम हो चुका है तो बचा है बस एक Stokes, Stokes law का एक फॉर्मूला का एक numerical है जो हमें क्या करना है, कंडक्ट करना है। लेकिन फिर भी आज का लेक्चर ध्यान से देखिए, इस numerical पे अगर एक ही फॉर्मूला है और इन दो फॉर्मूला के ऊपर हमें numericals अगर देखना है तो मैंने क्या किया है, ncert में के भी कुछ numericals उठा लिए हैं ताकि हम इसे क्या कर सके, लेक्चर कंप्लीट बना सके। आज बेटा आपको थोड़ा सा एक सपोर्ट मुझे करना है कि आपको थोड़ा सा साउंड मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि आज मैं खुद एक सर्दी से कैसा हूं, जूझ रहा हूं, तो मेरी तबीयत थोड़ी सी वीक है, तो टेक्नोलॉजी की वजह से आज हम सब साथ में पढ़ सकते हैं, नहीं तो आज मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था। बट हमारा जो लिंक ब्रेक नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, Mechanical properties of fluids का इन वीडियो आपको बना, बना के दे रहा हूं ताकि आप इसे अच्छे से देख सके और सब मुझे क्या कर सके, होमवर्क भेज सके। तो समझ में आ गया बेटा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम आप, अगर आपको याद होगा तो हमने कल height of liquid column inside the capillary tube इसके बारे में पढ़ा था। आज का हमारे सब numericals किसके बारे में है, they are about velocity gradient, coefficient of viscosity and Stokes law. अगर आपको याद होगा तो ये कौन, कौन से टॉपिक के क्वेश्चंस हैं, तो this is the topic of, uh, streamline flow and turbulent flow, अगर आपको पता होगा तो। तो हमने क्या किया था, velocity gradient का भी आंसर वहां पे निकाला था। Velocity gradient was considered to be it is rate of change of velocity with respect to displacement, ये था dv अपॉन dx। और फिर वहां से हमने लिया था Newton's law को, दैट फोर्स, फोर्स कौन सा फोर्स था बेटा, विस्कस फोर्स था। तो force is equals to eta, that is coefficient of viscosity, A is area, dv by dx is velocity gradient. तो हमें numerical आने वाला है जिससे हम क्या निकालेंगे, सिर्फ velocity gradient का ही वैल्यू बनाएंगे। तो eta is equals to f of dx upon a into dv, ये फॉर्मूला होना चाहिए। और ये मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है आज के पूरे लेक्चर का या हमारे पूरे सिनारियो में, यानी थर्ड लेक्चर हमारा जो है वो पूरा डिपेंडेंट कहां पे रहेगा, Stokes law पे रहेगा। बिकॉज Stokes law का numerical पिछले तीन सालों से हमारे हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एज एमसीक्यू आया है दोस्तों। तो ये आप समझ लीजिए, Stokes law के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं और बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं। क्यों बनते हैं फिर, तो इसका फॉर्मूला जो है वो थोड़ा सा और फॉर्मूला है। इसका फॉर्मूला six pi eta R V है, तो हमें ये याद करना पड़ता है। तो थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिएगा, यानी हम आगे बढ़ सके।
तो पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। सब क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको बहुत जल्दी जल्दी इसका क्या हो जाएगा, आइडिया आते जाएगा। आज होमवर्क थोड़े से दो से तीन numerical में होमवर्क में देने वाला हूं ताकि आप इसे सॉल्व करेंगे। और सबसे मेन बात, मैं अब आंसर्स आपको नहीं बताऊंगा। आंसर्स मैं क्या कर, क्या करूंगा, आप, आप जब मुझे आंसर्स लिख के भेजेंगे तब मैं उसे क्या करूंगा, टैली करूंगा। ठीक है, तो आप इसे समझ लीजिए। तो हम क्या करते हैं, पहले numerical से हमारे स्टार्ट करते हैं। तो पहला ही numerical मैंने थोड़ा सा अच्छा लिया है जो हमें ncert में से मिल जाएगा। तो क्या numerical है देखिए। A metal plate 5 centimeter into 5 centimeter rest on a layer of castor oil 1 millimeter thick. यानी देखिए क्या है बेटा कि एक 1 मिलीमीटर थिकनेस का कैस्टर ऑयल का लेयर है और उस लेयर पे एक प्लेट है, समझ लीजिए ये मेटल प्लेट है, और उस मेटल प्लेट का हमें क्या दिया है, एरिया दे दिया है, वो है at the state of rest. और हमें इसका थिकनेस दे दिया है कितना है, 1 मिलीमीटर कैस्टर ऑयल के लेयर का। और कोएफिशिएंट ऑफ viscosity, तो गिवन लिखना सबसे इंपॉर्टेंट है, यानी एरिया ऑफ लेयर, यानी क्या लिखेंगे, 5 centimetre into 5 centimetre is equals to कितना हो गया, टेन ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर क्या बन गया, स्क्वायर बन गया। आ गया समझ में आपको, 25 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसे मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, यानी कितना बन जाएगा हमारे लिए, 25 into ten raise to power minus four कितना है, मीटर स्क्वायर। ये बन गया एरिया। फिर हमें दिया क्या है, थिकनेस दिया है। थिकनेस यानी हम क्या कह सकते हैं, डीएक्स कह सकते हैं। डीएक्स हमें दिया है 1 मिलीमीटर, 1 मिलीमीटर थिकनेस है नहीं, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। थिकनेस अगर हमें पहचान, पहचानते आना चाहिए कि थिकनेस एग्जैक्टली है क्या। तो थिकनेस उस ऑयल के लेयर की थी जो थी 1 मिलीमीटर, और वो मिली हमें 1 into ten raise to power minus three unit क्या मिल गया यहाँ पे, मीटर बन गया। और कोएफिशिएंट ऑफ viscosity दिया है, coefficient of viscosity is 1.55 newton second per metre. Find horizontal force यानी विस्कस फोर्स का वैल्यू निकालना है, और velocity भी दी है with force required to move the plate with speed of 2 centimetre per second, यानी 2 into ten raise to power minus two metre per second. अब फोर्स निकालना है, कौन सा लॉ लगेगा, Newton's law. Newton's law of viscosity क्या था, Newton's law of viscosity, F is equals to eta, याद है आपको, F is equals to eta A D V upon D X. D V upon D X क्या हो गया, velocity gradient. अब सिर्फ आपको क्या करना है, सब्सटीट्यूट करना है और वैल्यू निकालनी है, यानी F is equals to eta की वैल्यू कितनी बन गई, 1.55 इंटू एरिया कितना है, 25 into ten raise to power minus four multiplied by D V two into ten raise to power minus two upon D X कितना है, Ten raise to power minus three. अब इसे सॉल्व करेंगे हम, F is equals to twenty five multiplied by one point five five. हम इसे तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव समझ लीजिए कैरी है 12, twenty five into five one twenty five plus twelve one thirty seven, यानी कितना आ गया हमारा, फिर से कैरी आ गया thirteen, twenty five plus thirteen कितना मिल गया thirty eight. Okay, so thirty eight point seventy five into ten raise to power minus four into two into minus three numerator को जाएगा, इतना हो जाएगा plus three, so ten raise to power minus two into ten raise to power plus three आ गया। तो कैलकुलेट करेंगे पहले, सबसे पहले टू से मल्टीप्लीकेशन कर लेंगे, कितना आ गया जीरो, कितना है टू सेवन जार फोर्टीन, यानी कितना है यहाँ पे fifteen, seventeen, seventy seven point five into ten raise to power minus four minus two minus six minus six plus three minus three, तो टेन रेज टू पावर कितना आ गया माइनस थ्री। यूनिट क्या आ गया बेटा हमारा न्यूटन। समझ में आ रहा है आपको हमने कैसे सॉल्व किया? मैंने numerical आपके साथ में कैलकुलेशन इसलिए सॉल्व किए कि आपको भी इजीली उसे क्या करना चाहिए, समझ में ले लेना चाहिए। तो कैलकुलेशन, ये कौन सा फोर्स है, ये हॉरिजॉन्टल फोर्स है जो एक्ट हो रहा है किसके लिए, प्लेट पे एक्ट हो रहा है। कौन एक्ट कर रहा है, कैस्टर ऑयल का कौन क्या एक्ट कर रहा है, लेयर एक्ट कर रहा है। आ रहा है आपको समझ में? यानी क्या क्या दिया था पहले तो आपको समझना है। हॉरिजॉन्टल फोर्स यानी कौन सा फोर्स है, विस्कस फोर्स है, यानी कौन सा लॉ लगेगा, Newton's law of viscosity यहाँ पे लगेगा। तो कोएफिशिएंट ऑफ viscosity इन्होंने दे दिया था। एक मैं numerical ऐसा लेता हूं जो हमारे टेक्स्ट बुक में भी है कि जिसमें कोएफिशिएंट ऑफ viscosity ही निकालना है, नहीं ये फॉर्मूला आपको याद रखना ही पड़ेगा, इसके हिसाब से आपको कैलकुलेशन करने पड़ेंगे। लेकिन ये डीएक्स समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने वो छोटी सी डायग्राम आपके लिए क्या कर दी, निकाल के दे दी। समझ में आ गया बेटा आपको? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक टेक्स्ट बुक से numerical लेते हैं। तो चलिए पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि numerical आसान ही है। क्या है, horizontal force of 1 Newton required to move a metal plate of area 10 raised to power minus 2 meter square with velocity of 2 into 10 raised to power minus 2 meter per second when it rests on layer of oil 1.5 into 10 raised to power minus 3 meter thick. Find coefficient of viscosity. यानी ये ऐसे numerical होते हैं जो हमारे state board में आते हैं। यानी क्या दिया है, सब कुछ उन्होंने दे दिया है, बस फॉर्मूला डालिए, सॉल्व कीजिए और आंसर परफेक्ट निकालिए और यूनिट बराबर लिखिए। यानी गलती आपको करनी है, numerical उन्होंने दे दिया है। यानी कैसे गिवन लिखेंगे, देखिए horizontal force of 1 newton, यानी क्या दिया है, F is equals to कितना है 1 newton. It is required to move metal plate of area, area भी दे दिया है ten raise to power minus two पर क्या बन गया मीटर स्क्वायर। उसमें भी कुछ चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। विथ velocity, velocity यानी क्या लिख सकते हैं हम, डीवी लिख सकते हैं, two into ten raise to power minus two कितना है metre per second. When it rest on Layer of oil 1.5 point five into ten raise to power minus three metre thick, यानी डी एक्स भी दे दिया है 1.5 point five into ten raise to power minus three इतना है मीटर, और पूछा गया है कोएफिशिएंट ऑफ viscosity. अब फॉर्मूला लगेगा, कौन सा formula? Newton's law, Newton's law लगेगा, और मैं पहले से डिराइव करूंगा, यूनिट भी आपको बताऊंगा। बाय लिखेंगे Newton's law, कौन सा लॉ? Viscosity वाला, की F is equals to क्या? Eta A D V upon D X. अब फॉर्मूला कौन सा निकालना है? ईटा का, तो eta is equals to eta यानी क्या? कोएफिशिएंट ऑफ viscosity, तो एफ इंटू क्या बन जाएगा? D X upon A into क्या होगा? डी वी। आपके पास फॉर्मूले सब है, पहले यूनिट के बारे में सोच लीजिए क्योंकि यूनिट इसका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। देखिए यहाँ का यूनिट बनाएंगे, फोर्स का यूनिट क्या है बेटा? न्यूटन है। डीएक्स का यूनिट क्या है? मीटर, है क्या समझ में? अपॉन एरिया का यूनिट क्या बन जाएगा? मीटर स्क्वायर इंटू डीवी का velocity का यूनिट क्या है? मीटर अपॉन सेकंड। तो क्या कैंसिल हो गया यहाँ पे? मीटर मीटर क्या हो गया? कैंसिल, सेकंड गया न्यूमरेटर में, यानी यूनिट क्या बनेगा? Newton second per metre square. आ गया समझ में आपको? तो ये आपका यूनिट रहेगा जो आपको ध्यान से अच्छे से लिखना पड़ेगा क्योंकि इसका मार्क जाता है। तो ये यूनिट बना लिए, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, अब सब सिर्फ सब्स्टिट्यूशन ही करना बाकी है। N is equals to eta is equals to क्या बन गया? F is equals to one multiplied by D x कितना है? One point five into ten raise to power minus three upon A, A यानी क्या है? एरिया कितना है? Ten raise to power minus two multiplied by D V कितना है? Two into ten raise to power minus two. अब इसे हम कैलकुलेट करेंगे आसानी से और हमारा क्या निकलेगा? आंसर निकलेगा। आपको समझ में आ रहा है कि मैंने पूरा कैलकुलेशन पहले ही कर लिया था और हमने सब्स्टिट्यूशन ही ऐसे उस हिसाब से किया है। तो क्या करेंगे? Ten raise to power minus two minus two कितना है? Minus four, minus four numerator में जाएगा, कितना हो जाएगा? प्लस फोर। तो ईटा इज इक्वल्स टू क्या? वन पॉइंट फाइव अपॉन टू, आ रहा है समझ में? One point five upon two multiplied by कितना? Ten raise to power minus three into ten raise to power minus four के क्या हो जाएंगे? प्लस फोर, यानी eta is equals to zero point seventy five आ गया, zero point seven five into ten raise to power कितना है? One. Eta is equals to क्या? सेवन पॉइंट फाइव, यूनिट क्या? Newton second per metre square. बहुत इंपॉर्टेंट बात है यूनिट लिखना। यानी मैं अगर पेपर सेटर है तो ये मैं इसलिए डालूंगा क्योंकि इसका यूनिट बहुत लोगों का गलत हो जाएगा। समझ में आ गया बेटा? सिर्फ गिवन लिखना है, फॉर्मूला सेट करना है, यूनिट बराबर देखना है, आंसर निकालना है। बहुत आसान numerical है। होमवर्क देता हूं, फिर उसके बाद में Stokes law के दो सवाल करेंगे, यानी बहुत सेट हो जाएगा।
इसके ऊपर के दो numericals में क्या दूंगा आपको, होमवर्क दूंगा, यानी और इजीली आप सॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। एक numerical दूंगा जिसमें सिर्फ velocity gradient ही निकालना है, यानी डीवी बाय डीएक्स निकालना है, शांति से वो निकाल लेना, और एक में फोर्स निकालने का numerical देता हूं। ओके, तो होमवर्क लिख लेते हैं बेटा। सो ये दो numerical आपको होमवर्क के दे रहा हूं, देखिए शांति से क्या है। The velocity between two layers of liquid separated by 1 millimetre, यानी क्या दिया है डीएक्स, एंड velocity दी है क्या है डीवी। Velocity gradient निकालना है, यानी क्या हो जाएगा डीवी अपॉन डीएक्स। इसका यूनिट शांति से लिखना पड़ेगा, डी यानी metre upon metre पर सेकंड अपॉन सेकंड। आया समझ में? ये हो गया पहला numerical. दूसरा, फाइंड द फोर्स, यानी फोर्स का वैल्यू निकालना है। Force is equals to eta A D V upon D X, ये फॉर्मूला बनता है कि नहीं? तो इसमें क्या क्या दिया है, एरिया दिया है with uniform velocity 1 centimetre पर सेकंड, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, एंड थिकनेस भी दिया है, डीएक्स भी दे दिया है, और ईटा तो डायरेक्टली दे दिया है। करेंगे बेटा सॉल्व, सॉल्व कीजिए, मुझे भेजिए, सब सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसानी से ये सब सॉल्व हो जाएगा। तो क्या करते हैं, अगले numericals की तरफ बढ़ते हैं। दो ही numericals, आखिरी numericals है, चैप्टर खत्म हो रहा है बेटा, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का। आखिरी का आखिरी टर्म है, इसके बाद हम नया चैप्टर शुरू करेंगे। मैं आपको बताऊंगा, यानी हम संडे से शायद से नया चैप्टर शुरू करेंगे। 15 अगस्त के आप सबको बहुत सारी शुभकामनाएं अभी दे देता हूं, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। और अगला हमारा आखिरी दो numericals हम क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। अगर दोस्तों आपको याद होगा तो Stokes law किसके बारे में बात करता था? Stokes law बात करता था a spherical ball travelling through a fluid, यानी उस पे जो विस्कस फोर्स एक्ट होने वाला है, यानी समझ लीजिए ड्रॉप नीचे गिर रहा है पानी का, और उस पे एयर जो विस्कस फोर्स एक्ट करेगी उसके बारे में विस्कस हमारे लिए Stokes law क्या करता था, फॉर्मूला प्रोवाइड करता था। तो सेम उसी टाइप का एक numerical है हमारे पास जो हमें सॉल्व करना है। यानी क्या दिया है, कैलकुलेट विस्कस फोर्स, यानी एफ इज इक्वल्स टू बन गया question mark, acting on a rain drop of diameter, diameter दिया है 1 मिलीमीटर, यानी रेडियस बन जाएगी 0.5 मिलीमीटर, इसे कन्वर्ट करेंगे 0.5 into ten raise to power minus three metre, यानी 5 into ten raise to power minus four, क्या बन गया मीटर। इतना सारा लिख लिया हमने, तो ये बन गया diameter falling with uniform velocity of 2 metre पर सेकंड। इसकी velocity, velocity दी है 2 metre पर second and coefficient of viscosity is given as 1.8 into ten raise to power minus five newton second पर मीटर स्क्वायर। तो इसका हमें निकालना है विस्कस फोर्स। विस्कस फोर्स यानी कौन सा लॉ लगेगा हमारा, Stokes law. According to Stokes law, viscous force is given by 6 pi eta r multiplied by V. अब r था radius of that particular spherical drop, तो हम इसे क्या करेंगे, फॉर्मूले में सॉल्व करेंगे। 6 मल्टीप्लाइड बाय पाई की वैल्यू अगर दी नहीं है बेटा, पाई की वैल्यू अगर दी नहीं है तो हमें क्या लिखनी है, 3.142 लिखनी है, याद रखिए 3.14 नहीं लिखेंगे। Multiplied by 1.8 into ten raise to power minus five multiplied by R लिखना है, रेडियस कितना 5 into ten raise to power minus four multiplied by velocity कितनी है 2। तो जितना सॉल्व हो सकता है उतना हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो F इज इक्वल्स टू, इसे मल्टीप्लाई करते हैं 12 1 25 2 8 18.852 multiplied by 1.8 multiplied by 5 multiplied by 2 multiplied by minus ten raise to power कितना हो जाएगा माइनस नाइन। इसे भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, F is equals to 18.852 multiplied by 18। कैसे 18, 5 इंटू 2 कितना है 10, 10 मल्टीप्लाइड बाय 1.8 दैट इज 18 into ten raise to power कितना है माइनस नाइन। अब इसे अगर आप लॉग से सॉल्व करेंगे, log, log of 18.852 plus log of 18, तो आपका इजीली सॉल्व हो जाएगा। अगर उससे भी अच्छा जिसको टेबल याद है पूरा, वो टेबल से भी इसे क्या कर सकता है, सॉल्व कर सकता है। तो इसे सॉल्व कीजिए, आंसर क्या आएगा 3.393 into ten raise to power कितना लिखता हूं मैं, ten raise to power minus seven, unit कितना आ गया न्यूटन। अगर ten raise to power minus nine के फॉर्मेट में इसे लिखना है तो कितना आ जाएगा 339.3 into ten raise to power क्या हो जाएगा वो माइनस नाइन। लेकिन मैंने इसे माइनस सेवन के फॉर्मेट में लिखा, आप खुद आंसर निकालिए और चेक कीजिए Stokes law से आंसर आता है कि नहीं आता है। समझ में आ गया? तो ये था हमारा कौन सा विस्कस फोर्स। एक ही numerical था जो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग numerical था, जिसे हम थोड़ा सा सोच सकते थे कि ये numerical थोड़ा निकालने के जैसा है। बाकी numerical तो इसके बहुत ही आसान होते हैं, मैं आपको दिखाता हूं। तो एक और numerical देखते हैं जिसे आप ही सॉल्व कर सकते हैं, कह लीजिए यह भी आपका होमवर्क ही कह लीजिए। और एक और numerical देखते हैं कि स्टील बॉल को घुमा के देखते हैं कि क्या होता है। चलिए एक और numerical देख लेते हैं, आपको ही सॉल्व करना है, मैं बस इसको ला के दे दूंगा वहां तक। A steel ball of radius 0.3 millimetre, यानी आर दे दिया है 0.3 मिलीमीटर, इसे कन्वर्ट कीजिएगा। Falling with velocity 2 metre per second through a tube which is filled with glycerine. इस ट्यूब में क्या भरा है, ग्लिसरीन भरा है, यानी ये यहां से ट्रेवल हो रहा है, नीचे जा रहा है। अब इस पे क्या एक्ट होगा, विस्कस फोर्स एक्ट होगा। और इस ग्लिसरीन का उन्होंने कोएफिशिएंट ऑफ viscosity दे दिया है 0.833 न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। क्या कैलकुलेट करना है, विस्कस फोर्स कैलकुलेट करना है। तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा बेटा हमारे लिए, इजीली लगेगा Stokes फॉर्मूला। क्या, F is equals to six pi eta R V. निकाल सकते हैं आप, सिक्स पाई कांस्टेंट है, ईटा क्या है 0.833 R, 0.3 millimetre, V 2 metre per second. Millimetre को कहां पे कन्वर्ट करना पड़ेगा, मीटर में, हो जाएगा।
कंफर्म हो जाएगा। तो ये हो गया बेटा पूरा हमारा chapter mechanical properties of fluids. इसके अगला चैप्टर कौन सा स्टार्ट करना है मैं आपको बताऊंगा अगले लेक्चर में, जब होगा तब भी आपको मैं इन्फॉर्म करता रहूंगा। तो उससे पहले सबने पढ़ते रहिए बेटा, numericals मुझे भेजते रहिए। सबको फिफ्टींथ अगस्त हमारे इंडिपेंडेंस डे की बहुत सारी शुभकामनाएं देते हुए आज का लेक्चर हमारा चैप्टर मैं खत्म करता हूं। बहुत अच्छा पढ़िए बेटा, ताकि देश के लिए कुछ कर सके। ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हमारे पास है कि हम पढ़ रहे हैं, देश हमसे कुछ कुछ मांगता है जो हमें उसे देना चाहिए। तो पढ़ते रहिए बेटा, देश के लिए कुछ करते रहिए। फिफ्टींथ अगस्त का सबके लिए मुबारकबाद देते हुए मैं mechanical properties of fluids क्या करता हूं, खत्म करता हूं। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।